लंजागी यारी सब पे भारी फुली लोड़ेट विट फीचर्स एक्नॉमिकल प्राइज और इसके लबा एक्विप्ट विर लेटस टेक्नॉलजी आज चुकी है फाइव तु सेमन डिफेंट कलर्स में इसमें आपको मिलेगा इसके लबा पूरे पाकिसान में आपको मिलेगा लिकानाटू कमपनी पे इसके अदिके लंवा की सिटी से बेलूग करते हैं एक नमबर पे आपने कॉल मेसिज करना आपके डोस्ट अफ से आप हासिल कर सकते हैं 0315 5555-0747 हमारा वाटसअप नमबर है इसके लबा हमारा कोई दूसरा ओफिशल नमबर नहीं है आपने सिर्फ इसी नमबर पे कॉल मेसिज करनी है और इसकी डिटेल्स हासिल कर सकते हैं ब्लैक यूनिट मेरा ख्याला आज इसका रिव्यू कर लेते हैं तो ब्लैक यूनिट को आगे ले के आते हैं और डिटेल्स रिव्यू आपको बताते हैं इसकी क्या स्पैसिफिकेशन हैं क्या फीचर्स हैं और इसके थोड़ी धूम भी आपको दिखाते है कि कितनी पिक पावर पर्फोर्मस आपको इसमें मिलने वाली फिरती है जो यह एक्सिडेंट हो गया हजी साब का एक स्लोगन है जो कि बड़ा ही फेमस और मशूर है जिसमें वो कहते हैं कि मैंने पूरे पाकिस्तान के अंदर गर गर में रम्जा को ले आना है और इस प्राइस में मैं दूँगा कि हर बंदा एक दफा सोचेगा कि मैं यह वाली प्रोड़क लूँ या कोई और ब प्रणटी भी मिल जाती है जो कि रिप्लेस्मेंट है और बैक साइड पर आपको यहां पर ड्रम ब्रेक का ऑप्शन भी मिल जाता है इसके लवा इसका जो हैड्रॉलिक सस्पेंशन है यहां पर डूल शॉक्स इसमें आपको मिलते हैं साइड फिंचिंग के वाले से बात कर ली जाए तो नया है थी खुब्सूरत पेंट क्वालिटी के अंदर आपको यह मॉडल मिल रहा है और साइड पे रिफ्लेक्टिंग इंडिकेटर्स में मिलते हैं साथ में दिएगे इंडिकेटर्स के साथ रिफ्लेक्टर्स भी आपको नजर आएंगे बैक साइड पर आप लाइड मिलेगी मट फ्लेप इस पे मिल जाएगा लेफ साइड पे आपको इसके उपर मोटर के जो रमजा है वो लिखावा नजर आएगा और इसके साथ मोटर नमर भी आपको लिखावा यहां पे नजर आएगा जो के इसकी रिजिस्ट्रेशन के टाइम पे नोट किया जा सिटिंग का पैस्टी फॉर टू परसंदर दो बंदे इसके पर इजली बैठ सकते हैं मैं यहां पर यह बैठ चुका हूं और मैं कंफर्टेबल हूं बैक साइड पर बैठने वाला यहां पर बैठ जाएगा और इस जगह पर उसका सिटिंग पॉस्चर होगा पाऊं वह यहां पर अपने फुट्रेस्ट पर रखेगा इसके लावा यहां पर आप त्री तू फाइजी वेट एजिली हैंग कर सकते हैं लेफ्ट एंड साइड पर यहां पर दीगी वी जो अलक्स स्टोरी स्पेस हैं सेलफ़ून अक्सर तो मैं जब स्कूटी चला रहोता हो तो यहां अप सलफून रख लेता हूं या कोई पानी की बॉटल वगरा रख लेता हूं तो आपके पास एक स्मार्ट स्टोरी स्पेस इसमें आपको मिल जाती है सीट को अपन करके दिखाते और इसके अंदर जो स्टोरी स्पेस आपको मिलती है यहां पर आप अपना हेलमेट बग़र या दुरूरी समान एजली कर सकते हैं इसमें आपको चारजर मिल रहा है और इसकी जब चारज पर आप इसको लगाएंगे तो हैं यहां पे लाइट रेड शो होगी जब इसकी चारजिंग फूल होगी तो आपको लाइट ग्रीन शो होने लग जाएगी ABS material के साथ best और बेतरीन quality माशालला रमजा ने निकाल दी है इसके साथ इसमें आपको एक smart वो sensor भी नज़र आया था जिसको कहते हैं breaker जब आप इसको off करेंगे तो यह scooter disconnect हो जागी और long time पार्क करना चाहते हैं अगर एक दो हक्ते आप इसको यूज नहीं करते तो breaker अपनी स्कूटी का off कर लिया करें इसी के साथ साथ आपको मीटर की digital display आपको दिखाता हूं अगर मैं switch को off करके on करूं तो बहुत सारे आपको features one time में इदर नजर आजेंगे 60 वॉल्ट इसके ओपर लिखा आ रहा था बैटरी इसके अदर 60 वॉल्ट की है किलो मीटर इस टाइम पर आपको नजर आ रहे है 00 मतलब एक किलो मीटर यहाँ पर भी निकल नजर आ रहा था कि यह चली हुई है इसके साथ साथ आपको यहाँ पर बैटरी के बार नजर आएंगे यह वन किलो मीटर जो चली होती है प्री डिलीवरी इंस्पेक्शन इसको बोला जाता है जब भी फैक्टरी से कोई भी यूनिट आउट होता है गेट पास बनने से पहले उसकी इंस्पेक्शन की जाती है पी लिखा हुआ रहा है मतलब इस टाम यह पारकिंग मोड पे है पारकिंग मोड से इटाने के लिए लड़ साइड पे दिया गया यहां पे हैंडल पे पी के बटन को आपने प्रेस करना है जैसे या पी के बटन को प्रेस करेंगे रेडी लिखाएगा अब जब रेडी लिखाएगा तो सिंपल आपने रेस देनी है अब मैं उतार दे तो स्कूटी को आपको बताता हूँ जैसे ही रेडी लिखा आएगा आपने सिर्फ अब इस कूटी की रेस को एंटी क्लोक वाइस मूव करना है और ये स्कूटी चलने लग जाएगी आप इसको एजली राइड कर सकते हैं और इसके साथ साथ इसके अंदर है रिवर्स का आप्शन भी वोई एक्सेशन ना होज़े तो ये आप्शन भी इसके अंदर मिल रहा है इतनी कम कीमत के अंदर इतने ज्यादा आप्शन आपने सोचा भी नहीं होगा कि माशाला कोई स्कूटी आ सकती है अली भाई अपने प्लाइटफॉम पे इतनी कम प्राइस वाली स्कूटी भी कभी लाएंगे तो ले आएं पागे पर चैस कर लें दि allora जिनको सस्ती कुडिया चाहिए थी इंस्टॉलमयेंट से बहुत सारे मिसें बोसारी कॉंट्र वर्षी हैं बहुत सारे लोगों के डिcaster इस तरफ चाना नहीं चाहते और हम प्राइज के अंदर जितना आपके पास एक लाग 1,5,5 एडवांस होता पार्किंग का उप्शन, हॉन का उप्शन और राइट हैंड साइड पर आपको इसमें मिलता है हैजर्ड का उप्शन, लाइट ऑन ओफ का उप्शन, इसके इलावा रिवर्स का उप्शन और S से इसके जो शिफ्ट्स हैं, जो मोड्स हैं वो आप चेंज कर सकते हैं 1, 2, 3 पर कर सकते हैं, 1 इसका इको मोड है, 2 इसका कमफर्ट मोड है, 3 इसका स्पोर्ट मोड है, जहां से आप इसके को कम या ज्यादा कर सकते हैं 1 के ओपर 35 की स्पीड पर चैर यह वेंट्स तू के ओपर मैं इसको करता हूं और यह आपको 45 42 तक ले जाएगी और 3 पर जैसी मैंने इसको किया तो यह 51 किलोमेटर पर आर की टॉप स्पीड आपको दे रहे हैं 50 इसकी टॉप स्पीड है और एक चार्ज में यह आपको 80 किलोमेटर माली देता है वही ना मज़ेदार बात इतने कम पैसों हो कि अंदर आपको 80 किलोमेटर चनने वाली सकूटी मेलegen error राफल फिंडिस surाम अबाद आपको बता कितने किलोमेटरS है 35 किलोमेटर्स आप राफल फिंडे से टेक्सा ढीप जाते हैं तो टेक्सला आ जाता है 35 किलोमेटर्स आप यह रवात वाली साइड तो रवात आ जाता है 35 km अगर आप मरी वाली साइड जाते हैं तो आप 12 का उप्रॉस कर चुके होते हैं तो 35 km का वैसे तो रेडियस है और यह आपको एक चार्ड में 72-80 km मालीज देने वाली है स्कुटी 10 इंच उलाइर साइज है ट्यूबले साइज इसमें इंस्टॉल किये गए हैं फ्रंट पर आपको इसके अंदर मिल रहा है डिस्क ब्रेक का ऑप्शन जैसा के मैंने अल्रेडी बिताया बहुत सारे इसमें फिचर्द और फ्रंट हेड लाइड की क्या ही बात है रौंड शेप में आपको मिलती है सिंगल लेंस प्रोजेक्टर लाइड लाइड अगर हम आपको थोड़ा सा क्रीब से दिखाए तो बहुत ही ब्राइड शार्फ लाइड आपको इसमेलिया फ्रेंड आप नेकेड आइस से इसको देख नहीं सकते ग्लोइंग लाइड है इसमें जैसा कि मैंने अल्रेडी बता लेगी यह तमाम मौडल्स आप आपके लिखान अटो कंपनी से लेके जा सकते हैं और न्यू एशिया का रावल पिंडी इसलामबाब का डिस्टिबूटर अटो कंपनी है जो मौडल चाहिए सबसे पहले पूरे पाकिस्तान में आपको लिखान अटो कंपनी पे न्यू एश और जैसा कि मैंने बताया आजी रमजान साब का मिशन यह है कि वो चाते हैं पूरे पाकिस्तान घर घर के अंदर जिस तरह न्यू एशिया के लोडर्स और रिक्षी आज मौजूद हैं इसी तरह से रमजा की स्कूटर्स और स्कूटीज भी लोगों के घर पे मौजूद हो एजिली एकसेस हो लोगों के पास और वो अपनी जरूर्याते जिन्दगी को असान और बेतरीन बना सकें इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त रियल जी वी लोग के चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलेगा दौाओ में याद रखेगा अपना ख्याल रखेग स्थामौ अलेगों